मुंबई में लॉकडाउन लगने से फिल्म इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री को हो रहा है भारी नुकसान। मुंबई के वो स्टूडियोज जहां पर एनी टाइम हजारों में लोग मौजूद रहते थे, फिर चाहे फिल्म सिटी स्टूडियो हो, भजनलाल स्टूडियो हो या फिर रामदेव स्टूडियोज हो, यहाँ पर दिन में तो क्या रात में भी शूटिंग चलती थी। ऐसे में इन जगहों पर ताले लग चुके हैं और वॉचमैन के अलावा और कोई भी नहीं है। कुछ इस तरह का नज़ारा है इन स्टूडियोज पर जहां पर भीड़ रहा करती थी। ऐसे में कुछ टीवी सीरियल्स वाले हैं जिन्होंने अपने सेट्स ही शिफ्ट कर दिए हैं, वो मुंबई से बाहर की लोकेशन पर शूटिंग कर रहे हैं। वहीं अगर बात करें डेली वेज वर्कर्स की, जिनका हर रोज इन सीरियल से लेना देना था और रोज की कमाई पर जो लोग चलते हैं, जैसे कि स्पॉट बॉय, ड्रेस वाला, सेटिंग मैन, ऐसे एक लाख लोग हैं जो इस तरह के काम करते हैं, वो अब जॉबलेस हो चुके हैं। बाहर के लोकेशन पर प्रोड्यूसर्स जो है वो सिर्फ इंपॉर्टेंट स्टार कास्ट और क्रू से जुड़े इंपॉर्टेंट लोगों को ही बाहर की लोकेशन पर ले जा रही है और वहां पर जो इस तरह के काम की जरूरत होती है लाइटमैन की या सेटिंग वाले की, तो वहां की जो लोकल लोग होते हैं उन्हीं को हायर किया जा रहा है। मुंबई से इन वर्कर्स को वहां नहीं ले जाया जा रहा है। ऐसे में मुंबई में काम करने वाले कई ऐसे डेली वेजेस लेबर्स हैं जो अपने घर लौटने पर मजबूर है। मुंबई से बाहर जिन शोज की शूटिंग हो रही है उनमें से कुछ मैं आपको बताऊंगी कि किस शो की कहां शूट चल रही है। कुमकुम भाग्य, जो कि टीवी का टॉप टीआरपी बटोरने वाला शो है, इसकी शूटिंग इस वक्त गोवा में चल रही है। इमली, जो काफी पॉपुलर हो गया बहुत कम समय में, इसकी शूटिंग हैदराबाद में चल रही है। आपकी नजरों ने समझा, ये शो गोवा में शूट हो रहा है। साथ निभाना साथिया टू गुजरात में शूट किया जा रहा है। गुम है किसी के नाम में, इस शो की शूटिंग दिल्ली में चल रही है। हमारी वाली गुड न्यूज की शूटिंग हरियाणा में चल रही है। क्यों रिश्ते में कट्टी बट्टी सूरत में शूट हो रहा है और इंडियन आइडल ट्वेल्व की शूटिंग दमन में चल रही है। तो कुछ इस तरह से मेकर्स ने पूरे पूरे सेट के साथ लोकेशन ही चेंज कर ली है। हालांकि ये लोकेशंस शिफ्ट करना मेकर्स के लिए इतना इजी नहीं था, क्योंकि इन्हें इन लोकेशंस पर एक बार फिर से अपना सेट बनवाना पड़ा है। वहीं मुंबई में जहां पर इनका सेट लगा हुआ है वहां का किराया भी इन्हें भरना पड़ रहा है। और जहां तक मुंबई की बात है तो वहां पर पर डे की शूट का जो रेंट है वो शुरू होता है पच्चीस हजार से, जो कि एक लाख और उसके ऊपर तक भी जाता है। तो ऐसे में समझ सकते हैं कि मेकर्स कितना नुकसान झेल रहे हैं। वैसे हालात सब तरफ एक जैसे ही हो रहे हैं और दिल्ली मुंबई में तो कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दिल्ली में भी जो लोग शूट कर रहे हैं उन्हें भी शायद जल्द ही दूसरी शूटिंग लोकेशन देखनी पड़ेगी। लेकिन इस पूरे चीज़ से एक बात साबित हो गई कि हम शूटिंग के लिए सिर्फ मुंबई पर ही डिपेंडेंट नहीं रहे, अब मेकर्स ने अलग-अलग लोकेशंस पर शूटिंग के लिए रास्ते निकाल लिए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। और ये जो कुछ हो रहा है ये कहीं ना कहीं एक संकेत देता है कि क्यों ना इंडिया के हर एक स्टेट में शूटिंग के लिए स्टूडियोज़ बनवाने चाहिए और शूटिंग की व्यवस्था होनी चाहिए। जैसे कि यूपी में फिल्म सिटी बन रही है, जिसको लेकर योगी आदित्यनाथ ने एक बहुत बड़ी टीम बनाई है और उस पर काम चल रहा है। लेकिन इस परिस्थिति को देखकर लगता है कि हर एक स्टेट में जो जो फेवरेट स्पॉट्स है बॉलीवुड इंडस्ट्री के शूटिंग के, वहाँ पर इस तरह के स्टूडियोज़ होने चाहिए।